Hello friends, welcome to Ls food life. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ हेल्दी एंड टेस्टी पत्ता गोभी की रेसिपी और ये टोटली बंगाली रेसिपी है, मतलब बंगाली स्टाइल में मैं बनाने वाली हूँ। और इसमें मैं ना प्याज यूज़ करने वाली हूँ ना लहसुन, मतलब बगैर प्याज लहसुन के मैं बनाने वाली हूँ और बहुत ही सिंपल वे में बनाऊंगी। तो चलिए आज के हेल्दी एंड टेस्टी पत्ता गोभी की रेसिपी को शुरू करते हैं। वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिए। तो पत्ता गोभी की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक टमाटर को इस तरह से टुकड़ों में काट लिया है, आप देख ही सकते हैं। और दो आलू, एक करीब दो मीडियम साइज़ के आलू को मैंने इस तरह से टुकड़ों में काट लिया है और काट के मैंने इसे पानी में भिगो के रख दिया ताकि आलू काला ना पड़ जाए। एक चौथाई कप मटर ले लिया है और चार हरी मिर्ची और मेन इंग्रेडिएंट्स यानी कि पत्ता गोभी जिसकी सब्जी बनाने वाली हूँ। तो मैंने एक पत्ता गोभी ले लिया है। ऊपर का दो पत्ता हम फेंक देंगे क्योंकि इसमें थोड़ा सा मिट्टी विट्टी होता है और गंदा भी होता है, तो ऊपर का दो पत्ते फेंकना ज़रूरी है। और इसे मैंने वॉश कर लिया है और पत्ता गोभी का हम काट लेंगे। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे पत्ता गोभी काट लिया है और आप देख सकते हैं मैंने बिल्कुल बारीक फाइनली चॉप किया है मैंने पत्ता गोभी को। आप चाहे तो इसे थोड़ी बड़ी भी काट सकते हैं। और पत्ता गोभी करीब वजन में हाफ के जी यानी कि आधी किलो का मैंने पत्ता गोभी यूज़ किया। आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं अगर आप कम या ज़्यादा बनाना चाहते हैं पत्ता गोभी। मैंने एक पत्ता गोभी यूज़ किया, आप चाहे तो आधा भी बना सकते हैं अगर आप कम लोगों के लिए बना रही हैं। तो चलिए चलते हैं गैस की ओर। तो गैस पे मैंने एक कढ़ाई पहले गर्म होने के लिए रख दिया था ताकि कढ़ाई गर्म हो जाए। और इसमें हम डालेंगे चार टेबलस्पून सरसों का तेल। और जब तेल गर्म हो जाए फिर हम डालेंगे आलू जो टुकड़ों में काट के रखें। और आलू का हम चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। आप चाहे तो कच्चा भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन फ्राई किया हुआ आलू ना गोभी में बहुत ही अच्छा लगता है, मतलब पतला गोभी में बहुत ही अच्छा लगता है। तो ये देखिए बात ही बातें में आलू हमारा फ्राई हो चुका है और कलर देखिए कितना अच्छा आया। तो इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे और चलते हैं सब्जी बनाने की प्रोसेस में, यानी कि पत्ता गोभी की सब्जी बनाने की प्रोसेस में। और मैं सेम तेल में बना रही हूँ। और इसमें हम डालेंगे तीन तेज़पत्ता, एक छोटी इलायची। और इलायची को मैंने बीच में से तोड़ के फिर मैंने यूज़ किया, आप आप चाहे तो बगैर तोड़े भी डाल सकते हैं। और साथ ही इसमें हम डालेंगे चार सूखी मिर्ची। तीखा कम या ज़्यादा कर सकते हैं, मतलब सूखी मिर्ची आप कम या ज़्यादा इसमें यूज़ कर सकते हैं। इसे हम 10 सेकंड के लिए भून लेंगे ताकि तेज़पत्ता, इलायची और सूखी मिर्ची का फ्लेवर तेल में आ जाए। फिर हम इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा। ये साबुत जीरा है, मैं एक छोटी चम्मच यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो आधी छोटी चम्मच भी यूज़ कर सकते हैं। इसे चला दें जीरा को, और जीरा जलना नहीं चाहिए क्योंकि अगर जलता हुआ जीरा ना अच्छा नहीं लगता इस तड़का में। फिर हम इसमें डालेंगे जो पत्ता गोभी हमने काट के नहीं रखे थे वो हम डाल देंगे। अगर आज का रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और comment करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि अगर मैं कोई भी न्यू वीडियो अपलोड करती हूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। यदि आप बेल आइकन को प्रेस नहीं करेंगे तो मेरा वीडियो के कोई भी नोटिफिकेशन आपको नहीं मिलेंगे। प्लीज़ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें।
साथ ही इसमें हम डालेंगे एक चौथाई कप मटर, कटा हुआ टमाटर डाल देंगे और साथ ही इसमें हम डालेंगे हरी मिर्ची। हरी मिर्ची को मैंने बीच में से कट लगा के फिर यूज़ किया, आप चाहे तो बगैर कट लगा के भी यूज़ कर सकते हैं। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे और साथ ही इसमें हम डालेंगे आधी छोटे चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर तीखा कम या ज़्यादा चाहिए तो आप मिर्च पाउडर कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और एक छोटे चम्मच धनिया पाउडर। धनिया पाउडर एक छोटे चम्मच यूज़ कीजिए या फिर दो छोटे चम्मच भी आप यूज़ कर सकते हैं। और मैंने पत्ता गोभी में फ्रेश मटर यूज़ किया एक चौथाई कप। अगर आपके पास फ्रेश मटर नहीं है तो आप फ्रोज़न मटर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं सजेस्ट करूँगी आप फ्रेश मटर ही यूज़ कीजिए क्योंकि मटर का सीज़न भी है और मटर आपके ईजिली मार्केट में मिल जाएंगे। जो भी इंग्रेडिएंट्स हमने अभी यूज़ किया पत्ता गोभी में वो अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और जब मिक्स हो जाए पत्ता गोभी अच्छी तरह से मसाला के साथ, फिर हम इसे ढक के पाँच मिनट कुक कर लेंगे लो फ्लेम पे। आलू अभी हम यूज़ नहीं करेंगे, आलू हम बाद में यूज़ करेंगे पाँच मिनट के बाद, क्योंकि पत्ता गोभी थोड़ा सा टाइम लगता है पकने में। तो पाँच मिनट के बाद मैंने ढक्कन खोला, आप देख सकते हैं पत्ता गोभी का कलर कितना सुनहरी कलर है और जो क्वांटिटी हमने यूज़ किया था पत्ता के मतलब पूरा कढ़ाई भरा हुआ था, अब क्वांटिटी थोड़ा रिड्यूस हुआ है, मतलब कम हो गया। चला देंगे, लेकिन ये अभी भी कच्चा है, कुक नहीं हुआ अच्छी तरह से। पत्ता गोभी की सब्जी में मैंने प्याज और लहसुन यूज़ नहीं किया। अगर आप प्याज और लहसुन खाते हैं तो आप प्याज और लहसुन यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि मैं टोटली बंगाली स्टाइल में बना रही हूँ और कलकत्ता में काफ़ी लोग का प्याज लहसुन नहीं खाते हैं, तो आप इस तरह से ईजिली बना के सर्व कर सकते हैं। बनाना आसान है। और इसमें अब हम डालेंगे क्या आलू। आलू डालने के बाद इसे हम दो मिनट के लिए लो फ्लेम पे ढक के कुक कर लेंगे। दो मिनट के बाद मैंने ढक्कन खोला, आलू का हम चला देंगे और आलू हमने मिक्सी के पास ऐसे मैंने यूज़ किया, ऊपर रख दिया था। और आप देख सकते हैं आलू थोड़ा सा ना कच्चा नज़र आ रही है, मतलब कुक नहीं हुआ। तो इसे हम क्या करेंगे ना, एक मिनट के लिए और हम ढक के कुक कर लेंगे ताकि आलू थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। एक मिनट के बाद मैंने ढक्कन खोला, आप देख सकते हैं ये सॉफ्ट हो चुका गोभी और आलू भी हमारा सॉफ्ट हो चुका है। लेकिन इसमें हम यूज़ करेंगे गरम मसाला, क्योंकि मैंने गरम मसाला तड़का में यूज़ नहीं किया था, तो इसमें हम गरम मसाला यूज़ करेंगे। आधी छोटे चम्मच मैंने गरम मसाला इसमें यूज़ किया है। गरम मसाला को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसमें आप चाहे तो घी यूज़ कर सकते हैं और हल्का सा चीनी यूज़ कर सकते हैं, जो कि मैंने यूज़ नहीं किया। अगर आपको पसंद है तो आप घी और चीनी यूज़ कर सकते हैं। गरम मसाला डालने के बाद इसे हम पकाएंगे नहीं, जितने टाइम गरम मसाला को मिक्स होने में लगता है ना, बस उतना ही टाइम इसे हम कुक करेंगे। तो गरम मसाला हमारा अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है पत्ता गोभी के साथ। और इसमें मैंने धनिया के पत्ता यूज़ नहीं किया। अगर आपके पास धनिया के पत्ता है तो आप यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि धनिया के पत्ता से ना बहुत ही अच्छा फ्लेवर आती है, जो कि अच्छा भी लगता है। मेरे पास नहीं था इसलिए मैंने यूज़ नहीं किया। तो हेल्थी एंड टेस्टी पत्ता गोभी की सब्जी हमारे तैयार है। गैस हम बंद कर देंगे और इसे हम करेंगे सर्व। तो चलिए चलते सर्व करने के प्रोसेस में। और इस पत्ता गोभी की सब्जी में आपने देखा कितने सिंपल वे में बनाया, ना इसमें प्याज यूज़ किया ना इसमें लहसुन यूज़ किया, मतलब बगैर लहसुन और प्याज के बनाया और बहुत ही सिंपल वे में बनाया और इसका टेस्ट भी बहुत ही ज़बरदस्त होता है। आप इस तरह से बना के देखिए सिंपल वे में, और इसमें ज़्यादा तामझाम भी नहीं है, बनाना आसान है, टेस्ट में लाजवाब है। और आप इस पत्ता गोभी की सब्जी इजीली बना के सर्व कर सकते हैं। बनाना आसान है और टेस्ट इसका बहुत ही ज़बरदस्त है। और बगैर प्याज लहसुन के बना हुआ बहुत ही सिंपल वे में बनाया, ज़्यादा तामझाम भी नहीं किया। आप मुझे Instagram या Facebook में फॉलो कर सकते हैं। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। यदि आपका कोई suggestion है तो comment के ज़रिए आप मुझे कह सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye.